खमागणी किसान साथियों, मेरा नाम गमेर सिंह राणावत है और आप देख रहे हैं खेती किसानी यूट्यूब चैनल। किसान साथियों, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो फ्री में SUBSCRIBE करें, साथ में ही घंटे के निशान जरूर दबाएं। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हैं एक फ्लड एलईडी light के बारे में, जिसके काफी यूज रहते हैं। आप इंडोर यूज कर सकते हैं, आउटडोर यूज कर सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में पूरा जानते हैं कि क्या फीचर्स है, इंस्टॉलेशन कैसे करना होता है और खरीदने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले देखते हैं अपन light के बारे में। ये जो light है वो है 100 वाट की एलईडी फ्लड लाइट और यहां पर आप देख रहे हैं ये जो छोटी छोटी एलईडी light है, इसको आप गिनेंगे तो यहां पर 100 एलईडी light है, यानी कि 100 एलईडी light को मिलाकर एक एलईडी light बनी हुई है। अब अगर आप कहीं पर भी खरीदने जा रहे हैं, चाहे ऑनलाइन खरीद रहे हैं चाहे ऑफलाइन खरीद रहे हैं, आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि यहां पर कॉर्नर पर लिखा हुआ होता है कि IP65, IP66 या IP67। इसका क्या मतलब होता है वो समझ लीजिए। यहां पर आप देख रहे हैं आईपी, आईपी का मतलब होता है इनग्रेस प्रोटेक्शन। इनग्रेस का मतलब होता है प्रवेश अंदर की तरफ, और प्रोटेक्शन का मतलब होता है सुरक्षा कवच। यानी कि ये जो light है इसके अंदर जाने में कितनी सुरक्षा दी गई है। यहां पर फर्स्ट डिजिट है वो धूल मिट्टी के लिए है, डस्ट के लिए है, और सेकंड वाला डिजिट है वो है पानी के लिए। यानी कि फर्स्ट वाला डिजिट है वो है डस्ट प्रूफ और ये है वाटर प्रूफ। यानी कि IP66 यानी कि पूरी तरह ये वाटर प्रूफ है, पानी इसके अंदर नहीं जा सकता है। यहाँ पर पूरी तरह आप देख रहे हैं पूरी पैकिंग है ये। अब यहाँ पर अगर बैक साइड में आते हैं तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन के लिए आपको हैंडल मिल जाता है। कहीं पर भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आप खंबे पर इंस्टॉल कर सकते हैं, दीवार पर इंस्टॉल कर सकते हैं, आप स्टूडियो में यूज कर सकते हैं, आउटडोर आप कहीं पर भी यूज कर सकते हैं इस light को। और आप अगर यहां पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहां पर 100 वाट और आगे लिखा हुआ है पैंसठ सौ के। पैंसठ सौ के का मतलब यह है कि केल्विन, केल्विन यहां पर जैसे वजन को मापने की इकाई होती है किलोग्राम, कोई भी तरल पदार्थ है उसको मापने की इकाई होती है लीटर। तो यहां पर जो टेम्परेचर है उस टेम्परेचर को मापने की इकाई है केल्विन। यानी कि ये जो light है वो है पैंसठ सौ केल्विन तक। अब यहां पर देखते हैं कि आप जब भी light खरीदने जाते हैं तो बॉक्स के ऊपर आपको कुछ कोड दिखाई देते हैं, जैसे CW है और इस पर राइट कर रखा है, NW है और WW है। CW का मतलब ये होता है कि कुल वाइट, एन डब्ल्यू का मतलब होता है नेचुरल व्हाइट और डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब होता है वार्म व्हाइट, यानी कि अलग-अलग तरह के जो कलर हैं उसका है। आप जब भी light खरीदते हैं तो मेरा सजेशन है कि आप कुल व्हाइट खरीदें, काफ़ी अच्छी है, आंखों के लिए भी फायदेमंद है, आंखों में कम चुभने वाली होती है। अब अगर इस light को इंस्टॉलेशन कैसे करना है उसकी बात करते हैं। यहां पर आपको दिखाई देते हैं तीन वायर, ब्राउन, ब्लू और येलो ग्रीन। जो ब्राउन वाला वायर है उसको आपको लगाना है मेन फेस में, ये जो ब्लू वाला है वो न्यूट्रल में, और ये जो है ग्रीन येलो उसको लगाना है आपको अर्थिंग में। इस तरह आप इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। साथ ही में इसके लिए चालू बंद करने के लिए हम यहाँ पर बहुत बड़ा स्विच यूज कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पर कम से कम 16 एम्पियर का जो स्विच आता है उसको यूज करें। अब अगर इसकी प्राइस की बात करते हैं तो ये मार्केट में आपको लगभग तीन हजार रुपए के आसपास आपको मिल जाती है, यानी कि अलग-अलग कंपनी की, जैसे किसी के 2500 में मिल जाएगी, किसी के 2800 में मिल जाएगी, 2900 में मिल जाएगी, तीन हजार, पैंतीस सौ तक आपको 100 वाट का मिल जाता है। अगर इसकी वारंटी की बात करते हैं तो इसके 2 साल की वारंटी है, जो रिप्लेसमेंट वारंटी है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए तो पीस टू पीस चेंज की जाएगी। और अगर बात करते हैं इसको खरीदना कैसे है, तो आप इसे ऑफलाइन भी खरीद सकते हैं और ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। मैं किसी कंपनी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूं यहां पर। आप नियरेस्ट जो डीलर डिस्ट्रीब्यूटर है, जो इलेक्ट्रिकल शॉप है, वहां से खरीद सकते हैं। लेकिन इन बातों का जरूर ध्यान रखना है, आईपी का ध्यान रखना है और पीछे केल्विन का ध्यान रखना है। या फिर आप ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो कुछ नामी नामी कंपनियां हैं, उनके मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप घर बैठे भी उसे खरीद सकते हैं, जो मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी रहती है। लेकिन काफ़ी सारी ऐसी जो लाइटें हैं जो आप 100 वाट की देखेंगे 500-700 रुपये में ऑनलाइन मिल जाएगी, लेकिन आप घर पर लाके देखेंगे तो उसको मुश्किल से 20 वाट के light के बराबर भी आपको उजाला नहीं मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करें और LIKE करें, और साथ में ही आपके कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें बताएं। अगर चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE करके साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।